नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है हमारे ख़ास प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ शैलजा त्यागी। दर्शकों, मेरे साथ आज मौजूद हैं हकीम साहब से जुड़ी हुई एक दर्शक, एक परिवार का सदस्य। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ लाभकौर जी की। वो चंडीगढ़ में रहती हैं, उनके घर में आई हूँ उनकी सेहत देखने, वो कितनी ठीक हैं, कितना आराम मिला है हकीम साहब की दवाई से, हकीम साहब के मशवरे से। तो स्वागत करते हैं लाभकौर जी का। स्वागत है मैम आपका, सत श्री अकाल।
सत श्री अकाल।
लाभकौर मैम, आप हकीम साहब से कैसे जुड़ी और कब जुड़ी?
हाँ जी, मैं ये मतलब मैं ये देखती थी प्रोग्राम देखा थी ना मैं, तो मैं तां जुड़ी हूँ, इस करके मैं जुड़ी हूँ।
अच्छा, कब से प्रोग्राम देख रही हैं?
हो गए मैंने दो साल देखती नूं।
दो साल से देख रही हैं। और दवाई आपने कौन सी इस्तेमाल की, परेशानी क्या थी?
मेरे को पहले दर्द होता था घुटने में, तो मैं सिया गोंद मंगाया था।
हम्म। अच्छा, तो सिया गोंद से कितना फ़ायदा लग रहा है?
थोड़ा मतलब फर्क लग गया बहुत ज़्यादा।
कहाँ फ़र्क लगा?
ये घुटने में, सज्जे में ये थोड़ा है प्रॉब्लम।
अच्छा, तो एक घुटना भी ठीक है?
हाँ, एक घुटना ठीक है।
ये जो घुटना आपका दिक्कत दे रहा है, इसमें परेशानी क्या है?
ये सुज ਜਾਂਦਾ, दर्द भी ਹੁੰਦਾ, ये तो उठ भी नहीं होता।
हाँ,
उठने में भी दिक्कत है।
तो वो जो आपका घुटना है, जो जिसमें आराम मिला है, तो उसमें क्या दिक्कत परेशानी आई थी? ये दर्द आपको हुआ कैसे?
हाँ जी, ऑपरेशन होया था तो मैं इस करके मेरा दर्द होंदा, फिर मैं इस करके मंगाया सा गोंद सिया रौल पई भी है, तो मैं इस करके मेरा दर्द होंदा ता मैं सिया गोंद खाया।
रॉड पड़ी हुई टांग में आपको आराम मिला है?
हाँ।
तो ये रॉड आपको कब डली थी?
ये छः सत्त साल, सत्तवां साल लग गया।
अच्छा, रॉड पड़ी क्यों थी? क्या एक्सीडेंट हुआ था आपका?
नहीं, टूट गई थी, गिर गई थी।
कैसे गिरी थी?
ठोकर लगा गिरी थी।
कहाँ, कब?
अपनी लड़के के घर गिरी थी, उससे तो गई भी थी मैं अपनी लड़की, मैं टीचर है ना मेरी लड़की, तो नौकरी का दिन बुलाया सी, पता है अग्गे भी जाती रहती थी, पर हुण हो गया ये कदे नहीं शायद की गल होंदे वो ना।
तो क्या आप फिसल गई थी?
नहीं, ठोकर बजी।
ठोकर लग गई थी। किस चीज़ से ठोकर लगी थी?
बस वही रसोई में जितने बाहर जा रही थी रसोई ते।
उम्र कितनी है आपकी?
उम्र मेरी सत्तर साल ते ऊपर ही है।
सत्तर साल। और ये जो ठोकर आपको लगी थी जब आप अपनी बेटी के घर पे थी, जिसकी वजह से आपको रॉड डलवानी पड़ गई, तो उस वक्त वो कौन से साल की बात है?
हाँ जी। हूँ देख लो तुम सत्त साल, सत्तवां साल लग गया हूँ।
सात साल हो गए उस बात को।
हाँ।
गोंद सिया से आपको आराम मिल रहा है और ये विश्वास है कि आगे भी आराम मिल जाएगा क्योंकि आपके पहले ही रॉड डली हुई है।
हाँ हाँ, ये मैनू आराम है गोंद सिया ते तो।
जी, तो घर में आपके अलावा भी कोई और हकीम साहब से जुड़ा हुआ है?
नहीं, हली मेरी लड़की नहीं मंगाया था, मंगाया था, वो खांदी है।
किस चीज़ के लिए?
उन्हें भी अपनी कोई प्रॉब्लम थी, वही भी जिस तरह से बच्चे बात अपनी लड़की बात मंगाया था।
क्या दिक्कत है लड़की को?
वो भी थोड़ा रंग रुंग साफ हो जाए थोड़ा जा।
अच्छा, रंग साफ के लिए। अच्छा, तो अभी कुछ मिला उन्हें आराम?
हाली तो हुणी खान लगी, मेरे ख्याल थोड़ी दिन होए ना उन्होंने।
अच्छा, थोड़े दिन हुए हैं खाते हुए। तो आप घर परिवार में भी हकीम साहब की दवाई नुस्खे बताती हैं?
हाँ बताती, पर हली होर नहीं खांदे, मैं मैं वो खावांगी।
अच्छा, सिर्फ आप ही खाती हैं, लेकिन अगर किसी को परेशानी होगी तो आप उन तक तो बताएंगी?
हाँ हाँ हाँ, बताते हैं।
हकीम साहब का प्रोग्राम देखती हैं, उनके प्रोग्राम से जुड़ी हुई हैं और उनकी दवाई भी आप खा रही हैं, तो कैसा लगता है उनका प्रोग्राम आपको?
बहुत बहुत अच्छा लगता है।
अच्छा लगता है। हकीम साहब की कोई ऐसी बात जो आपको बड़ी पसंद हो?
हाँ, बड़ी पसंद है, सारे प्रोग्राम पसंद है। हाँ।
क्या कोई ऐसी बात करने का तरीका या उनके नुस्खे बहुत असरदार?
हाँ, मतलब असरदार मैं बनाए भी, भी हैं अपने।
क्या क्या बनाया है?
मतलब वही भी जेह्ड़े मेथी, ये तो दो तीन मैं कई चीज़ां बना के रखी भी पक्की अपनी, वो मैं खांदी, अलसी भी रखी भी बना के पाउडर।
तो हकीम साहब के लिए कुछ कहना चाहेंगी?
हाँ, कह कहूँगे भी, मैं कहंदी भी फोन दियो ना नंबर, फिर मैं करके पुच्छां ना, फिर गल भी ऐ हो जांदा भी कोई गल पुच्छो ना तो पता लगूगा ना, इस इस तरह नहीं थोड़ा लगता ना पता।
अरे लाभकौर जी, आपको आराम मिला है उस घुटने में जिसमें आपके रॉड डली है, ठीक है?
हाँ।
तो ये बहुत बड़ी बात है कि जिसमें रॉड डली हुई है सात साल से, वहाँ आपको गोंदसिया से आराम मिल रहा है। तो शुक्रिया अदा अगर आप करना चाहती हो तो आप कर सकती।
हाँ जी हाँ, शुक्रिया अदा बहुत ज़्यादा।
तो आप सभी ने सुना भी लाभकौर जी को, जिन्होंने बताया कि उनको आराम है एक घुटने में, वो घुटना जो बहुत तकलीफ़ में रॉड पड़ी हुई है उनके। और आप सभी जानते हैं कि जब आप एक बार ऑपरेशन करा करा लेते हैं, रॉड आपके डल जाती है, तो हम लोग कहीं ना कहीं आस छोड़ देते हैं कि क्या हम ठीक हो पाएंगे या नहीं। थोड़ी सी दिक्कत परेशानी हमें हुई उनसे बात करने में, क्योंकि वो प्रॉपर पंजाबी बोलती हैं, लेकिन फिर भी हमने आप तक उनकी बात पहुंचाई। जो पंजाबी हैं और जो अच्छे से पंजाबी समझ लेते हैं उनके लिए तो बहुत अच्छा है कि वो लाभकौर जी की पूरी पूरी बात समझ गए होंगे। लेकिन मैं अपने सारे और अदर व्यूवर्स को कहना चाहूँगी कि जैसे मैंने समझने की कोशिश करी है तो आप भी ज़रूर समझिएगा कि उन्होंने क्या कुछ बताया है और किस तरीके से उनको फ़ायदा मिला है। हमारी यही दुआ है कि उन्हें और भी ज़्यादा फ़ायदा मिल जाए, लेकिन क्या करें, ऑपरेशन इतने हो गए हैं उनके कि उन्हें वक्त थोड़ा लग सकता है, लेकिन उम्मीद उन्होंने नहीं खोई है। हकीम साहब के नुस्खे अपना रही हैं और दिली दुआ है कि वो जल्द से जल्द बेहतर हो जाएं। तो आज के इस खास कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।